दोस्तों हमें हपनी लाइब में हर बार मैत को एक मैत जिस बद्रोस है मैं में हरो किसी को सब्सक्रीकर्ण को फषक्त जाएगा answer आपके screen पे दिखा दिया जाएगा तो कितनी कमाल की बात होगी तो दोस्तों इस वीडियो में इसी बारे में बात करने वाला हूं इसी आपको इनफॉर्मेशन शेर करने वाला हूं कैसे आप किसी भी सब्सक्राइब करने वाला कुछ भी कर सकते हो बहुत कमाल की आप अगर आपने फोन में इंस्टोल कराना तो मैं आपको शुरेट दिलाने वाला हूं कि आपके मैथ इंप्रूब होने वाली है आपका भी कैलकुलिशन में नहीं फस होगे तो यह दोस्तों वीडियो काफी कमाल की रहने वाली है मुझे उमीद है आप इस वीडियो को आखिर तक मैंने इसमें इंफोर्मेशन डालने की कोशिश करिए तो फटा-फट से वीडियो को अलबकर करें चाहिए बढ़ना चाहिए उससे क्या होगा जैसे मैं कोई नाई वीडियो कर वीडियो का नवा पकातुक्ष कव से पैले रिवीडियो करते untuk tech सबसे पाएंगे और कुछ नया चीपा हैं मीइसेए तो यहांतिकर बात करते कैसल आपके फोन के कैमरे के तुरूए आपको एक्वेशन सॉल्व करके देने वाली है तो या फिर आपके कोई भी छोटी मूटी मैथ प्रोब्लम सहुत करके देने वाले मैं पूरी वीडियो में टुटोरियल भी बनाऊंगा कैसी किस टाइप की क्वेशन से सॉल्व कर सकती है तो आपको आपको सर्च करना होगा फोटो मैथ जैसे आप यह सर्च करते हैं तो आपके सामने एक एप खुल के आईगी जिसका आपको इंस्टॉल कर लेना है बारा एंबी केवल एप है तो इसका के आई जो लोगो है कुछ इस तरीके का दिखेगा तो इसी आपको डाउनलोड करें ट सामने कुछ एप है जो टुटोरियल करके दिखाएगी जो कि मैं आपके जाकर आपको बताऊंगा तो आप इसे स्किप स्किप करके डन कर दीजिए तो उसके बाद डन करने के बाद में यह एप आप से आपके कैमरे की एक्सेस मांगेगी तो आप इसको अलाव कर दीजिए लाउ करने के बाद में अलाव करने के बाद आपके सामने आपके फोन में एक काम उपन हो जाएगा और परह Dé towards तो इसका ट्रियम लेने वारा कैसे यह क्या करती है तो मैं यहां पे कुछ के लिच्छन करके दिखाता हूं तो जैसे कि मैं यहां पे पहली में एकवषिन के मित देखने को मिल जाएगा जो कि आप देख सकते हैं करेक्ट आंसर है उसके बाद मैंने एक थोड़ी सी मुश्किल और कैलकुलेशन लेने कोशिश करी तो उसे भी से अपने बढ़ी आसानी से सॉल्फ कर दिया फिर मैं थोड़ा और आगए चलता गया चलता गया तो मैंने काफी बड़ी बड़ी एक्वेशन सॉल्फ करने के कोशिश करी और उसके बाद मुझे एकुरेट आंसर बिलता गया लेकिन मैं अभी यहां तक अभी भी खुश नहीं था मैं इस एपको और टेस्ट करना चाहता था तो इसके लिए मैंने थोड़ी और कैलकुलेशन से लिखी जिस आपको इक्वेशन को इसमें स्कैन करना है जो आपको बॉक्स दिक्राइस के अंदर और उसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर एक्स की वेल्यू फाइंड आउट हो चुकी एक्स की रूट्स फाइंड आउट हो चुके हैं तो यह कावी कमाल की बात फिर मैंने और मुश्किल एक्वेशन स्कैन करनी कोशिस करी तो वो भी इसने बड़ी आसानी से हमें दे दिया उसका अंसर लेकिन उसके बाद ऐसे कुछ रूट्स नहीं होते हैं मतलब कि हम जिसके आंसर नहीं निकाल बाते हैं तो उसी के साथ साथ हमें यहां पर एक और उप्शन देती है जो कि है ग्राफ का तो यहां पर आपको बता देखिए कि एक एक क्वेशन कैसे रूब बनाने वाली है काफी अमेजिंग बात है यार मेरे जैसे स्टुडेंट्स के सकते हैं इनकेस अगर आपका कोशन कलत स्कैन हो जाता है कुछ भी कुछ भी तो यहां पर दुबारा से हम देखेंगे तो एक्वेशन है जो एडिट हो जाती है और उसके बाद हमें आंसर मिल जाता है तो इसके बाद मैंने सोचा यार यह तो चलो होता ही है लेकिन हम प्लस कोस 45 थोड़ी देर के बाद में हमें उसका भी आंसर इसकैन करने के बाद मिल गया फिर मैंने थोड़ी एक्वेशन को और एक्स्टेंड करा फिर मेरे को आंसर दुबारा देखने को मिला फिर मैंने सोचा यार लोग में मैं ट्राइ मारता हूं तो मैंने जैसे ही लोग को सर्च करा को तो यहां पर मेरे को उसका भी आंसर में तो यह मतलब मैं समझ गया कि यार यह एप बहुत काम आ करती है किसी भी स्टुडेंट के लिए तो मुझे इस एक को शेर करना चाहिए दोस्तों एक और इस एक कमाल की चीज मानलो आप आंसर तो देख लिया लेकिन उसके आपके कैलकुलेशन कैसे वह आपको देखना है तो आपको जैस्ट दुबारा से उसको स्कैन करनी है कैलकुले है किस तरीके से हमने क्या करा है कौन सा फॉर्मूला कहां पर यूज कर रहा है उसके बाद कैसे हमारा आंसर फाइंड आउट हुआ है उसी कहलाव नीचे ग्राफ दिया जाएंगे रूट्स मिनिमम वाई इंटरसेप सोल्यूशन सब कुछ सब कुछ इस हैप मिलेगा जो आपको हर बार अपना कैलकुलेटर नहीं निकालना पड़ेगा आपको फोन में से एप को खोलना है इसकैन करना है तो थीन है दोस्तों एक इतनी कमाल की एप तो मुझे उम्मीद है आप इस एप को डाउनलोड करोगे और इस वीडियो को लाइक भी कर दोगे और नीचे कमे आपके दार वीडियो में तब तक के लिए हैव गूड़ डबाएंड की वाचिंग रॉच्ट इट टैग